इस वाले video में गाइस मैं तुम लोग को iPhone 15 Pro Max mobile का benchmark test और All Emulator का जैसा परफॉर्मेंस रहता है वो बताने वाला हूँ और एफपीएस टेस्ट तुम लोग को दिखाऊंगा, बेंचमार्क स्कोर बताऊंगा कि कैसा है Apple A seventeen Pro bionic chip का। तो लेट्स गो स्टार्ट करते हैं गाइस। सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ पे प्ले स्टेशन 2 का emulator टेस्ट किया है और उससे पहले गाइस मैं तुम लोग को इसका बेंचमार्क स्कोर बता देता हूँ। इसमें है guys Apple A seventeen Pro का बायोनिक चिप, जिसका कि बेंचमार्क स्कोर लगभग लगभग साढ़े सोलह लाख आता है, जो कि गेमिंग के लिए बहुत ज़्यादा पावरफुल processor और चिप अभी तक का माना जाता है ऑन स्मार्टफोन्स। तो देख सकते हो as you can see in God of War 2 हमने यहाँ पे प्ले स्टेशन 2 के ऐप में प्ले नाम है इसका, यहाँ पे रन किया है। यहाँ पे Aethersx2 नहीं चलता एंड्रॉयड की तरह, तो ये प्ले एप्लीकेशन में हम लोग ने चला रखा ऑन वन एक्स के रिजोल्यूशन में। एफ पी एस टेस्ट तुम लोग देख सकते हो गाइस, ये हम लोग का आ रहा है 20 से लेकर 25 एफ पी एस में। कभी कभार जो एफ पी एस है वो 30 हो जाता है आउट ऑफ 60, लेकिन वो स्टिल अनप्लेबल होता है। लेकिन अगर तुम्हारे पास iphone है और अगर तुम लोग इस गेम के बहुत बड़े फ़ैन हो तो तुम लोग ये प्ले एप्लीकेशन ट्राई कर सकते हो, रन कर सकते हो। यहाँ पे अगर तुम रिजोल्यूशन बढ़ा लोगे, वन एक्स से टू एक्स कर लोगे, फोर एक्स कर लोगे, या तो एट एक्स से रिजोल्यूशन कम कर लोगे, या तो ज़ीरो पॉइंट फाइव एक्स किसी भी तरह तुमने सेटिंग्स करके ऐप में कर दिया, फिर भी जो गेम का स्पीड है गाइज वो नहीं बढ़ने वाला। गेम का स्पीड ऐसा का ऐसा ही रहता है। कभी कभार किसी किसी सिनारियो में मैंने देखा thirty F P S game आ जाता है। और यहाँ पे कंपेटिबिलिटी रेशियो बता देता हूँ इस प्ले स्टेशन 2 emulator का ऑन iphone में 15 Pro Max में। तो यहाँ पे 5% गेम्स ही गाइज अभी प्लेबल हुए हैं फ़िलहाल के लिए प्ले ऐप में। और कुछ टू डी गेम्स तुम सिक्सटी एफ पी एस खेल पाओगे, लेकिन जो थ्री डी गेम्स है वो हमारा कभी भी सिक्सटी एफ पी एस अभी तक नहीं आया। मैंने काफ़ी सारे गेम्स यहाँ पे ट्राई किए, जैसे कि यहाँ पे साइलेंट हिल हो गया और भी कई सारे अदर गेम्स जो कि 40 से 50 एफ पी एस में स्टक हो जाता है। वन एक्स के रिजोल्यूशन में साउंड ग्लिची रहता है, बहुत ज़्यादा गर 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 आवाज़ आता रहता है। और कई सारे गेम्स मैंने यहाँ पे और भी डालने का कोशिश किया, जैसे कि Tom and Jerry War of the Whiskers हो गया, टेकन टैग हो गया, W W E here comes in pain हो गया, लेकिन जो ऐप है वो सपोर्ट ही नहीं ले रहा। वहाँ पे होम ब्रू ऐप्स में दिखाता ही नहीं है कि हमारा गेम हमने डाला भी है, कॉपी भी किया है। तो फिर भी हमने जो गेम सपोर्टेड हुआ, जो ऑफिशियल साइट में इस प्ले स्टेशन ऐप के था अवेलेबल, वो मैंने गेम फिर भी यहाँ पे ट्राई किया। और तुम लोग एफ पी एस है उसी अनुसार से यहाँ पे देख सकते हो। ड्रैगन बॉल जी गाइस यहाँ पे थोड़ा एफ पी एस ठीक आ रहा था, लेकिन वहाँ पे भी जो ग्राफिक्स ग्लिच है वो काफ़ी सारा हद तक यहाँ पे आ रहा है। ग्राफिक ग्लिच के अनुसार से हम लोग का जो गेम है वो प्लेबल नहीं है। इससे बढ़िया तो गाइस अगर तुम एमुलेशन के लिए परचेज़ करना चाहते हो तो 9 से दस हज़ार रुपये का मोबाइल ले लो। इवन ऑन उसमें जो emulators है इससे ज़्यादा सपोर्टेड तुम लोग को मिल जाएंगे, ऐप्स ज़्यादा सपोर्टेड मिल जाएंगे iPhone 15 Pro Max से। तो एमुलेशन के मामले में यहाँ पे हम लोग iPhone 15 Pro को नहीं रख सकते, क्योंकि ऐप सपोर्टेड नहीं है, ये जो डेवलपर्स हैं इन्होंने डेवलप नहीं किया है ऐप, उस अनुसार से यहाँ पे हमने ट्यूरिस्ट में फिर उसके बाद प्ले किया था, जो कि ग्राफिक्स तो बढ़िया लग रहा था, लेकिन जो गेम है वो कभी कभार स्लो हो जाता है तो कभी कभार अचानक से स्पीड आने लगता है, मतलब स्टेबिलिटी नहीं है एफपीएस में। और इसके बाद गाइस यहाँ पे निंटेंडो थ्री डी एस यहाँ पे emulator हम लोग इंस्टॉल कर सकते हैं अपने iPhone 15 Pro Max में। मैक्स से साइड लोड करके तुम लोग अपने iPhone 15 Pro Max में Citra emulator डाल सकते हो। उसके बाद भी जो हमारा परफॉर्मेंस है यहाँ पे हम लोग वन एक्स के अप स्केल में खेल रहे हैं। कुछ गेम्स हम लोग फोर एक्स के अप स्केल में भी खेल सकते हैं, लेकिन जो गेम है वो ग्लिच करता है, शटर मारता है, लैग होता है। ओके गाइज, तो मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा वन एक्स का रिजोल्यूशन ऑन Citra emulator. और इसके बाद हमने यहाँ पे dolphin emulator जो कि निंटेंडो वाई आई और गेम क्यूब का emulator है वो प्ले किया है यहाँ पे लेजेंड ऑफ जेल्डा स्पोर्ट्स। तो यहाँ पे मैंने इसको फोर से फाइव एक्स के अप स्केल में प्ले कर रखा है। As you can see the clarity of this game, जो कि thirty out of thirty F P S मेरे को यहाँ पे बढ़िया लगा है dolphin emulator का। लेकिन dolphin emulator में गाइस एक चीज़ ये बात है, बार बार मेरे से कॉपी करना पड़ता है प्लगइन, उसके बाद हमारा जो emulator है वो हमारे iPhone 15 Pro Max में रन करता है। और यहाँ पे उसके बाद भी गाइस जो गेम्स का रिजोल्यूशन है, किसी किसी गेम्स का रिजोल्यूशन कुछ ज़्यादा ही डाउन हो जाता है तो वो थोड़ा सा अजीब लगता है। जैसे कि यहाँ पे कॉल ऑफ ड्यूटी चलना तो इसे बेंचमार्क और परफॉर्मेंस के अनुसार से पाँच से छः एक्स में चाहिए था, लेकिन ये वन एक्स के रिजोल्यूशन में हम लोग का भी ग्लिची टाइप हो जाता है। तो कभी कभार सिक्सटी एफ पी एस आता है, जो कभी कभार है यहाँ पे एफ पी एस है, तुम लोग देख सकते हो as you can see in the upper right corner forty F P S हम लोग का आ गया। उसके बाद गाइस यहाँ पे पी एस पी का emulator में मैंने यहाँ पे god of war तुम लोग का फेवरेट गेम्स यहाँ पे ट्राई किया है। और जो रिजोल्यूशन है as you can see four X का अपस्केल है और बैकग्राउंड रेंडरर में यहाँ पे बस हम लोग को ओपन जी एल ही देखने मिल जाएगा। यहाँ वुल्कन का अगर बात किया जाए तो हम लोग को यहाँ पे वुल्कन जी पी यू रेंडरर नहीं मिलेगा। और इसके बाद हम लोग कुछ सेटिंग्स करके यहाँ पे देखते हैं, जैसे टेक्सचर क्वालिटी मैं यहाँ पे इस सेटिंग्स में जाके इंक्रीज़ करता हूँ। और और गाइस इंपॉर्टेंट बात, अभी तक अगर तुम लोग आ गए हो video देखते देखते तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके video को लाइक करके शेयर कर देना अपने फेसबुक ग्रुप्स में और उन सब दोस्तों के पास जिसके पास iPhone 15 या फिर iPhone का कोई भी मॉडल है। तो आई होप ये जो video तुम लोग को पसंद आया होगा। यहाँ पे मैंने थोड़ा सा सेटिंग्स गड़बड़ कर दिया, थोड़ा नीचे जाके इसको मैं शो डिबग स्टेट्स को ऑफ कर देता हूँ। अब देख सकते हैं गाइस जो हमारा गेम है वो हमारा 60 आउट ऑफ 60 एफ पी एस चल रहा है, फोर एक्स benchmark. और इस जी पी यू का पावर के अनुसार से गाइस ये टेन एक्स के रिजोल्यूशन में हम लोग का चलना चाहिए था, फिर भी यहाँ पे फोर एक्स का रिजोल्यूशन में भी तुम लोग देख सकते हो जो है स्वॉर्ड्स में ऊपर की ओर ग्लिच आ रहा है जब मैं होल्ड कर रहा हूँ ओ वाला बटन। और एफ पी एस है कभी कभार ड्रॉप्स इसमें भी तुम लोग को देखने मिल जाएगा। तो थर्टी से सिक्सटी एफ पी एस हमारा जो है वो लॉक्ड रहेगा, लेकिन उससे कम एफ पी एस नहीं जाएगा। तो video को पसंद आया प्लीज़ गाइस video को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना।